आज हम लोग बात करेंगे भारत के एक वीर सैनिक सूबेदार योगेंद्र सिंह यादव की, जिनकी कहानी सुन आपकी आंखें नम हो जाएगी। इन्हें कारगिल का हीरो भी कहा जाता है। जम्मू कश्मीर के उड़ी इलाके में बीते 18 सितंबर को हुई आतंकी में 18 जवान के शहीद होने के बाद भारत ने भी करारा जवाब दिया। सूबेदार सिंह ने कहा कि मई उन्नीस सौ निन्यानवे का वह दिन आज भी याद है, जब अचानक हमें निर्देश मिले कि दृश्य क्षेत्र की तरफ बढ़ना है। हमारी टुकड़ी उस तरफ चल दी। सोलह हज़ार फीट से अधिक ऊंचाई पर जहां खून जमा देने वाली ठंडी थी, किसी के पास उस मौसम के लिए विशेष कपड़े, जूते व अन्य तैयारी तक नहीं थी, लेकिन हमारे कदम एक पल को रुके नहीं। उस समय मेरी उम्र सिर्फ उन्नीस साल था। प्रशिक्षण और सेवा मिलाकर मात्र ढाई साल का अनुभव था। पहली पोस्टिंग कश्मीर में होने के दौरान साथियों से युद्ध नीति बनाने के बारे में जरूर सीखा था। परमवीर चक्र विजेता सूबेदार योगेंद्र सिंह यादव इन शब्दों में कारगिल के ऑपरेशन विजय के अनुभव साझा किए। सूबेदार ने कहा कि अठारह अट्ठाईस मई उन्नीस सौ निन्यानवे का को ऑपरेशन विजय शुरू हुआ और तेरह जून को पहली सफलता मिली। जब हम अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ रहे थे तो पता चला कि पाकिस्तानी सैनिक ऊंची चोटियों से हमला कर रहे हैं। रणनीति बनी कि सबसे पहले टाइगर हिल को कब्जे में लिया जाए, लेकिन वहां जाने के लिए नब्बे डिग्री की सीधी चढ़ाई थी। इसके बावजूद किसी ने हिम्मत नहीं हारी। दो जुलाई को कुछ जवान जवानों ने एक दूसरे का हाथ पकड़कर चढ़ाई शुरू की। दो दिन और तीन रात का सफ़र तय करके ऊपर पहुंचे ही वाले थे कि दुश्मनों ने फायरिंग शुरू कर दी, जिसमें कई साथी मारे गए। कुछ ही ऊपर तक पहुंच पाए। ऊपर पाकिस्तानी सैनिक के बंकर बने थे। हमने सोचा मरना तो है ही, तो कितने तो जितने अधिक सैनिक पाकिस्तानी सैनिकों का खात्मा कर सके उतना अच्छा। हमने फायरिंग शुरू कर दी। पाँच घंटे तक फायरिंग के बाद हमने नीति बदलते हुए फायरिंग बंद कर दी। दुश्मनों को लगा कि हमारा बारूद खत्म हो गया है या सभी मारे गए हैं। सुबह लगभग ग्यारह बजे थे जब पाकिस्तानी सैनिक हमें देखने आए। हम पूरी तरह अलर्ट थे। हमने उन पर फायरिंग शुरू कर दी, लेकिन उनका एक सैनिक बचकर भाग गया और दूसरे सैनिकों को हमारी पूरी जानकारी दे दी। आधे घंटे के अंदर ही 35 से 40 सैन पाकिस्तानी सैनिकों ने वहां आकर हमला कर दिया। हमारे महत्वपूर्ण हथियार ध्वस्त हो गए। मेरे सामने दो साथी मारे गए। मैं ज़मीन पर लेट गया और मरने का दिखावा किया। इसके बाद भी पाकिस्तानी सैनिकों ने मुझ पर गोली बरसाई। एक गोली हाथ में, दूसरी पैर में लगी। मैंने दर्द का घूंट पी लिया क्योंकि हिलता तो मारा जाता। मन में बस यही था कि किसी तरह वापस जाकर अपनी सेना को दुश्मनों की पूरी जानकारी दे दूं, जिससे उनके लिए नीति बनाना आसान हो। तभी एक पाकिस्तानी सैनिक ने मेरे मारी, लेकिन मेरे जेब में एक पर्स था जिसमें पाँच पाँच के सिक्के थे, जिन्होंने जान बचा ली। इसके बाद पाकिस्तानी सैनिक लौटने लगे तो मैंने जेब से ग्रेनेड निकाली और उन पर फेंक दिया। उनके उनके एक असले पर कब्जा कर लिया। इसके बाद गोलियां बरसाना शुरू कर दी। दुश्मनों को ख़त्म करने के बाद मैंने हिम्मत जुटाई और किसी तरह नीचे लुढ़कते हुए अपने साथियों तक पहुंचा। उसी रात हमारी दूसरी टुकड़ी पूरी तरह तैयार तैयारी के साथ ऊपर गई और उनको हरा कर तिरंगा लहरा दिया। subedar ने कहा कि तीन दिन बाद जब होश आया तो खुद को श्रीनगर के बानबेरवा बेस हेडक्वार्टर में पाया। सबसे पहले मां मिलने आई, लेकिन पूरे शरीर पे पट्टियां होने की वजह से पहचान ना सकी। सोलह महीने इलाज के बाद जब ठीक हुआ तो फिर से सेना को ज्वाइन कर लिया। तो दोस्तों, ये थी भारत के एक वीर सैनिक सूबेदार योगेंद्र सिंह की कहानी। आपको हमारी कहानी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग कहानी के लिए, और इस वीडियो को लाइक कीजिए। शुक्रिया दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।